अब हम देखते हैं कि इसको कैसे प्रमोट करना है। जी उसकी डेमो देखते हैं, promote this server to a domain controller. तो हम 2016 सर्वर पे जाते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास ये वाला है, promote this server to a domain controller, इस पर क्लिक कर देते हैं। तो हमने जैसे डिस्कस किया था कि हम ना तो ये सिलेक्ट करेंगे ना ये सिलेक्ट करेंगे, सीधा ही हम न्यू फॉरेस्ट पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या कर देना है, एग्जाम्पल डॉट कॉम नेक्स्ट कर देना है। तो वो आपसे पूछ रहा है कि डोमेन नेम सर्वर इसको बनाना है, ग्लोबल कर है, हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे। अभी वो प्रोसेसिंग कर रहा है, आपने ध्यान रखना है कि अगर ये अभी प्रोसेसिंग है तो ध्यान रखना है, जैसे आप Active Directory करते हो तो आपका थोड़ा सा जो सिस्टम है और काफ़ी स्लो हो जाएगा। तो अभी ये सारा कुछ चेक कर रहा है कि क्या करने वाला है। तो अभी भी Domain Controller ऑप्शंस पे आ रहा है। तो हम यहाँ पे हम एक पासवर्ड दे देंगे, कौन सा पासवर्ड है, type the directory services restored mode password. तो उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन आ जाएगा। तो अभी अभी हम वेट कर रहे हैं। तो ध्यान रखना है, थोड़ी सी पेशेंस रखनी है आपने कि इसमें टाइम लगता है। तो अभी हम अभी वेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे अभी चेक कर लेते हैं, अभी भी ये टाइम ले रहा है। तो अब ये हमारे पास आ गया। तो हमने एक पासवर्ड दे देना है, मैं बिल्कुल वही वाला रख रहा हूँ, ए एस डी एफ वाला। तो आपने डबल वेरीफाई कर देना है। तो अब हमने नेक्स्ट, तो ये डेलीगेशन नहीं करना है, नेक्स्ट। अब ये अपने आप पता लगा कि नेट बॉयस नेम क्या रखना है। तो जनरली वो पीछे कॉम वगैरह हटा देता है। ये पुराने क्लाइंट्स के लिए है। अब ज़रूरी नहीं है कि आपके पास जो विंडो 10 ही क्लाइंट होंगे, हो सकता है कुछ पुराने सिस्टम भी हो। तो इसको अपने डिफ़ॉल्ट ही रखना है, नेक्स्ट सेलेक्ट कर देना है। तो आप देखोगे कि कुछ नहीं है मुश्किल, आपने डिफ़ॉल्ट ऑप्शंस, तो ये जो भी डाटाबेस लॉग सिस वॉल्यूम फोल्डर है इसको हम डिफ़ॉल्ट रखते हैं। नेक्स्ट, तो यहाँ पे वो फिर पूछ रहा है हमारे से। तो अब हमने क्या करना है, सारा कुछ वेरीफाई करके कि सब कुछ करेक्ट है।
उसके बाद हम क्या करते हैं, नेक्स्ट। तो वो अभी क्या कर रहा है, prerequisites need to be validated before Active Directory domain services is installed on this computer। तो वो वेरीफाई कर रहा है कि जो कुछ रिक्वायरमेंट है इसको Active Directory को इंस्टॉल करने के लिए, क्या हमारा सिस्टम उसको फुलफिल कर रहा है कि नहीं कर रहा। उसके बाद ये आपको रिपोर्ट देगा। तो उसके बाद हमारे पास ऑप्शन आ जाएगी कि आपने इंस्टॉल करना है कि नहीं करना। और इसके बाद एक आपको मैसेज भी देख रहा है कि if you click install the server automatically reboots at the end of promotion में, क्योंकि फिर हमने कहा था कि ये बहुत सारी चीज़ें जो विंडोज़ सर्वर्स के अंदर होती हैं वो तभी इम्प्लीमेंट होती हैं जब हम उसको रीबूट करते हैं। All prerequisite check pass successfully, click install. तो हम इसको अब चेक भी कर सकते हैं उसने क्या क्या करने की कोशिश की, फाउंड आउट। तो हम यहाँ पे क्या कर देते हैं, इंस्टॉल। तो ये पूरा आपको ये अब स्क्रीन देगा कि क्या क्या एक कर रहा है। तो एंड में अपने आप ही क्या हो जाएगा, रीबूट हो जाएगा। तो अभी और वेट कर रहे हैं, तो ये क्या सर्च करने की कोशिश कर रहा है। तो अगेन ये थोड़ा सा टाइम लेता है Active Directory. और ध्यान रखना है जब ये इंस्टॉल हो जाता है विंडो 2016 सर्वर के ऊपर Active Directory और आपने Domain Controller की तरह प्रमोट कर दिया, आप ऑब्जर्व करोगे कि आपका जो सर्वर है थोड़ा सा स्लो हो गया है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को इंस्टॉल करता है, तो आपके सिस्टम पे काफ़ी लोड पड़ता है। तो ये आपने चीज़ को ध्यान रखना है कि कोई ये नॉर्मल चीज़ है अगर आपका सिस्टम स्लो हो गया, इसलिए सर्वर्स को हम ज़्यादातर क्या करते हैं, ज़्यादा रैम्स देते हैं। तो अभी भी वो क्या कर रहा है, प्रॉपरली ये चीज़ों को क्रिएट कर रहा है और आपको मैसेज भी दे रहा है कि अभी क्रिएट करते रहे हम, ये इतने ऑब्जेक्ट रिमेनिंग रह गए हैं, साथ साथ मैसेज। अब क्या कर रहा है, setting the computer D N S computer name, तो सिक्योरिंग सिस्टम, कॉन्फ़िगरिंग, तो साथ साथ आपको क्या करता रहेगा, ये मैसेज वगैरह देता रहेगा। अब ध्यान रखना जब ये रीबूट हो जाएगा तो हमने क्या करना है, एक यूज़र क्रिएट करके देखेंगे, हम देख लेंगे कि हमने कौन सा यूज़र क्रिएट करना है। और ध्यान रखना है जो हम यूज़र क्रिएट करेंगे, जो नॉर्मल जगह से जाके करते थे कंप्यूटर मैनेजमेंट पे, वहाँ से नहीं अब यूज़र क्रिएट होगा, क्योंकि अब ये सर्वर की promotion हो चुकी है, ये अब Domain Controller बन चुका है। तो आप देखोगे कि अब हमारे पास एक बिल्कुल अलग हमारे पास एक मेनू आ जाएगा जो कि है Active Directory users and computers. तो उस मेनू के अंदर जाके हम क्या करेंगे, यूज़र्स को ऐड करेंगे। जब हम यूज़र ऐड करेंगे तो वो जो अलग अलग ऑप्शन पूछेगा तो वो हम दे दें। तो ये आपको क्या कर रहा है, you are about to sign out, हमने कह देना है क्लोज, क्लोज इसको कर देना है। तो अपने आप ही वो क्या करेगा, आपका सिस्टम को रीबूट करेगा।
ये अब रीस्टार्ट कर रहा है आपका, तो हम वेट करते हैं। तो जैसे रीबूट करेगा हमारे से ये पूछेगा कि लॉगिन कर करने को बोलेगा, हम लॉगिन कर लेंगे। तो उससे हमारी ये पूरी जो इंस्टॉलेशन है वो क्या हो जाएगी, कंप्लीट होगी। तो इसका मीनिंग सबसे पहला जो स्टेप है Domain Controller बनाने के लिए, सबसे पहले आपने Active Directory को इंस्टॉल कर लेना है। फिर आपके पास एक ऑप्शन आएगी कि अब ये Active Directory इंस्टॉल हो गई है कि आप ये जो 2016 सर्वर है इसको Domain Controller बना दीजिए। आपने वहाँ पे क्लिक कर देना है तो ये आपसे अलग अलग ऑप्शन पूछेगा। तो हमारे केस में जो हम डोमेन यूज़ कर रहे हैं वो क्या है, एग्जाम्पल डॉट कॉम है, तो आपने वो स्पेसिफाई कर देना है। तो वो डीएनएस के बारे में वगैरह में, नेट बायस नाम के बारे में वो पूछेगा और फिर अलग अलग वो किस फोल्डर में उसने सेव करना है उसके बारे में इंफॉर्मेशन पूछेगा। तो आपने प्रॉपरली क्या कर देना है, उसको स्पेसिफाई कर देना है, या डिफ़ॉल्ट जो चीज़ें हैं उसी को सिलेक्ट कर लेना है। फिर वो क्या करेगा, प्री रिक्विजिट को चेक करेगा। प्री रिक्विजिट मीन ये जो हम अब इसको प्रमोट करने वाले हैं, क्या ये, ये कि सारी जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो फुलफ़िल करता है कि नहीं करता। तो उस पर अभी देखो कि ये इंस्टॉल होते टाइम, स्टार्ट करते टाइम भी क्या कर रहा है, टाइम ले रहा है, तो हम थोड़ी सी वेट कर रहे हैं। तो उसके बाद हमारे पास फिर क्या आ जाएगी, लॉगिन। अगेन पेशेंस रखनी है आपने, आपको ये पता होना चाहिए कि जो आपने स्टेप परफॉर्म किए हैं क्या वो करेक्ट हैं कि नहीं करेक्ट। हमें बिल्कुल, हमारे बिल्कुल परफेक्ट हैं स्टेप जो हमने किए हैं। तो स्लोली एंड स्लोली ये आपने मतलब किया कि हमने पहले Workgroup Networking से स्टार्ट किया था, अब डोमेन की networking थोड़ी सी टोटली डिफरेंट होती है। तो हमने देखा कि बिल्कुल बेनिफिट क्या है कि Domain Networking का, कि हम यहाँ पे जो भी यूज़र बनाएंगे वो क्या कर पाएगा, यूज़र दूसरे कंप्यूटर से भी लॉगिन कर पाएगा। जब तक अभी ये टाइम ले रहा है तो मैं एक बार फिर आपको स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ कि हमने क्या किया था। तो यहाँ पे ये promotion वाली ऑप्शन आई थी, तो यहाँ पे क्लिक कर दिया था। तो हमने ये पहले वाला, सेकंड वाला भी नहीं ऑप्शन चूज़ करना, थर्ड वाला हमने चूज़ कर लिया। थर्ड वाले में क्या स्पेसिफाई किया था, एग्जाम्पल डॉट कॉम। फिर उसने एक डायरेक्टरी रिस्टोर पासवर्ड वाला पूछा था, वो हमने स्पेसिफाई कर दिया। ये डेलीगेशन नहीं करनी है, नेट बायस नेम एग्जाम्पल वाला ही आपने दे देना है। ये Folders वगैरह का बता देना है आपने। ये फिर एक बार सारा कुछ आपको बताएगा कि ये ये चीज़ें हैं, तो आपने फिर नेक्स्ट कर देना है। तो वो प्री रिक्विजिट चेक करेगा, उसके बाद आपने इंस्टॉल कर देना है।
तो वो फिर इंस्टॉल करते टाइम काफ़ी टाइम लेगा। फिर यहाँ पे वो काफ़ी देर लेगा आपसे, क्योंकि काफ़ी कुछ वो इंस्टॉल करता है। उसके बाद हमारे पास ये स्क्रीन की अभी हम वेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम लॉगिन कर लेंगे एज एडमिनिस्ट्रेटर की तरह। फिर हम चेक कर सकते हैं कि भाई कहाँ से यूज़र वगैरह ऐड करने हैं, वो अगली वीडियोस में देखेंगे कि कहाँ पे जाके आपने करने हैं। तो हम फिर वापस आते हैं अपना। अभी भी वो क्या कर रहा है, सेटिंग्स वगैरह को अप्लाई कर रहा है। तो अभी अभी हम वेट कर रहे हैं, थोड़ी देर और वेट करते हैं। तो एक बार फिर मैं उस डायग्राम पे फिर वापस आता हूँ, थोड़ा सा और एनालाइज कर लेते हैं चीज़ों को। तो हमारा जो स्ट्रक्चर था वो लैब का, ये अब हम इस तरह से काम करने वाले हैं, ठीक है। जो अब हमारे अगली लैब में जो पर्पज़ होगा, ये ये अब हमने क्या कर रखा है, इसको Active Directory भी इंस्टॉल कर दिया है, इस पर Domain Controller की तरह भी प्रमोट कर दिया है। अब हमारा अगला पर्पज़ क्या है, हमारा एक यूज़र क्रिएट करेंगे, यूज़र का नाम हम नन्नू रख देंगे, उसका जो भी पासवर्ड है स्लै वही रख देंगे, A S D F hash one two three four. आप अपने केस में और अलग भी रख सकते हो। हमने ये कम्प्लेक्स सा पासवर्ड रखा है जिसमें कैप्स भी हैं, स्मॉल भी हैं, स्पेशल करेक्टर भी हैं, न्यूमेरिक भी हैं। तो हम जब ये यूज़र बनाएंगे वो देखेंगे कि भाई ये यूज़र यहाँ से लॉगिन कर सकता है कि नहीं कर सकता। पर ध्यान रखना है कि ऐसे ही नहीं, अब हमने इसको तो Domain Controller प्रमोट कर दिया, अब ऐसे नहीं कि ये सीधा ही यहाँ पे जाके लॉगिन कर लेगा, नहीं, ऐसा नहीं है। सबसे पहले हमने अगली वीडियोस में देखेंगे कि इस जितने भी क्लाइंट सिस्टम्स हैं उनको डोमेन में ज्वाइन करना पड़ेगा, और डोमेन में ज्वाइन करने से पहले हमें ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि इस सर्वर में अभी तक हमने जो Windows 10 पे networking की सेटिंग्स तो कर रखी हैं कि एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट दस है, मास्क ये है, पर हमने डीएनएस नहीं स्पेसिफाई किया था। अब हमारे केस में क्योंकि यहाँ पे डीएनएस भी इंस्टॉल है तो हमें सबसे पहले ज्वाइन करने से पहले देखेंगे कि डीएनएस को कैसे ऐड करना है। तो एक बार फिर वापस आते हैं कि वहाँ पे अभी भी हमारे पास ये टाइम ले रहा है, तो हम थोड़ी देर वेट करेंगे और अगला ही सीधी वीडियोस पे आएंगे लॉगिन स्क्रीन पे, तो वहाँ पे जाके हम देखेंगे कि क्या है।